Hello good evening my dear students, I am Rajveer Singh Rathore, your English trainer. बच्चों स्वागत है आपका हमारे चैनल English Blaster में। आज हम फिर से आपके लिए स्पोकन का नया वीडियो, नया क्लास लेके आए हैं। इस क्लास में हम काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ने वाले हैं, इसलिए आप वीडियो को मिस नहीं करेंगे, शुरू से लेके अंत तक देखेंगे। सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे बच्चों, वार्म अप योर सेल्फ। चलिए वार्म अप योर सेल्फ में कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं, उनको हम देखते हैं। हमारा पहला सेंटेंस है, मुझ पर एहसान मत करो, मुझ पर एहसान मत करो। ठीक है बच्चों, क्या मुझ पर एहसान मत करो। अगर अंग्रेजी में इसको बोलना हो मुझ पर एहसान मत करो, क्या बोलेंगे? डोंट फेवर मी, या मेरा पक्ष मत लो। ये भी बोल सकते हैं बच्चों कि मेरा पक्ष मत लो। इसको अंग्रेजी में कैसे बोलेंगे बच्चों? डोंट फेवर मी। क्या बोलेंगे? Don't favour me. Next sentence देखेंगे हम अपना। हमारा अगला सेंटेंस है, अपनी औकात में रहो। क्या है? अपनी औकात में रहो। इसकी English क्या होगी बच्चों? इसकी English होगी स्टे इन योर लिमिट्स। क्या बोलेंगे? स्टे इन योर लिमिट्स। ये नहीं बोलना हो तो दूसरा ऐसे बोल सकते हैं, स्टे विद इन योर लिमिट्स। क्या? स्टे विद इन योर लिमिट्स। या हम ये भी बोल सकते हैं बी इन योर लिमिट्स। क्या बोलेंगे? बी इन योर लिमिट्स, अपनी औकात में रहो। ओके, नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा, यह कोई बड़ी बात नहीं। यह कोई बड़ी बात नहीं है। यह कोई बड़ी बात नहीं है। क्या बोलेंगे बच्चों? It's not a big deal. It's not a big deal. It's not a big deal. ठीक है बच्चों, नेक्स्ट हमारा, तुम इसी लायक हो। क्या? तुम इसी लायक हो। क्या बोलेंगे? यू डिजर्व इट। क्या बोलेंगे? यू डिजर्व इट। क्या बोलेंगे? You deserve it. नेक्स्ट, यह लो तुम्हारा मोबाइल, या ऐसे भी बोल सकते हैं यह रहा तुम्हारा मोबाइल। इसकी English क्या होगी? इसकी English होगी हेयर इज योर मोबाइल. या अगर बोले मम्मी बोलती है यह लो तुम्हारा पर्स, तो बोलेंगे here is your purse, here is your bag, here is your pen. Okay, और हमारा लास्ट सेंटेंस है बच्चों, इसमें मेरे बाप का कुछ नहीं जाता। इसमें मेरे बाप का कुछ नहीं जानता। Nothing goes of my father in this. Nothing goes of my father in this. इसमें मेरे बाप का कुछ नहीं जाता। ठीक है बच्चों, चलिए नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, कुछ वोकैब है, वोकैब को देखते हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है किसी भी एग्जाम के लिए। सबसे पहला वर्ड है वैग। वैग का मतलब होता है हिलाना। क्या होता है? हिलाना। जैसे डोंट वैग योर हैंड्स, अपने हाथ को मत हिलाओ। नेक्स्ट हिकअप। हिकअप का मतलब क्या होता है बच्चों? हिचकी आना। क्या? हिचकी आना। नेक्स्ट है हमारा माइट। माइट का मतलब क्या होता है बच्चों? घून। घून देखिए जो गेहूं में लगता है, या इसको बोल सकते हैं वुड वार्म, है ना, जो कीड़ा लकड़ी वगैरह में लगता है, वो सब घून के कैटेगरी में ही आते हैं। इसलिए माइट में क्या होता है बच्चों? घून। नेक्स्ट है हमारा टेंट्रम। टेंट्रम का मतलब क्या होता है? नखरेबाज। जैसे सीज टेंट्रम, वह नखरेबाज है। ठीक है, <clears throat> नेक्स्ट है हमारा इम्ब्रेस। क्या है इम्ब्रेस? इम्ब्रेस का मतलब होता है गले लगाना। क्या होता है बच्चों? इम्ब्रेस का मतलब गले लगाना। नेक्स्ट है हमारा फैबुलस। क्या है? फैबुलस। You silent है बच्चों यहाँ पे। फैबुलस, फैबुलस का मतलब क्या होता है? शानदार। क्या होता है फैबुलस मतलब बच्चों? शानदार। उसके बाद हमारा नेक्स्ट है बच्चों कंसर्न। कंसर्न, कंसर्न का मतलब क्या होता है बच्चों? चिंता करना। क्या चिंता करना। और हमारा लास्ट वर्ड है क्राइसिस। क्या है? क्राइसिस। क्राइसिस का मतलब होता है संकट का समय, संकट काल बोल सकते हैं। चलिए बच्चों, एक टॉपिक मैंने छोटा सा लिखा है About mobile. क्या लिखा है? About mobile, फ़ोन के बारे में। You know mobile आज की दुनिया में कितना इंपॉर्टेंट है, आज के ज़माने में, है ना, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसलिए मैंने इसके बारे में एक छोटा सा ऐसे लिखा है। देखेंगे। Well, mobile is an electronic device. Mobile एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, ठीक है बच्चों। It is very important article of our life, of our daily life. यह हमारे डेली जीवन का बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वस्तु है। There are many uses of mobile. Mobile के बहुत सारे यूज है बच्चे। कैसे? बहुत सारे यूजेज है मोबाइल के। लाइक जैसे देखेंगे, it is use for talk taking photos, इसका प्रयोग फोटोज लेने में होता है। It is use for making videos, इसका प्रयोग वीडियो बनाने में होता है। It is use for listening songs, इसका प्रयोग गाने सुनने में होता है। It is use for playing games, इसका प्रयोग गेम खेलने में लोग करते हैं, खासकर बच्चे, ETC। इन सारी चीज़ों का प्रयोग म-, हम मोबाइल के द्वारा करते हैं, ठीक है। मोबाइल के द्वारा इन सारी चीज़ों का प्रयोग किया जाता है। It is a great source of communication, यह बातचीत करने का बहुत बड़ा माध्यम है, बहुत बड़ा मीडियम है, बहुत बड़ा स्रोत है। कौन? Mobile. We use many apps in mobile, हम लोग मोबाइल में बहुत सारे ऐप्स यूज करते हैं, लाइक जैसे WhatsApp, Facebook, Snapchat, Instagram, Twitter, ETC। ये सारी चीज़ें हम यूज करते हैं किसमें? मोबाइल फ़ोन में। दस, दस का मतलब क्या होता है बच्चों? इस प्रकार mobile is very important in our daily life. इस प्रकार से मोबाइल काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे डेली जीवन में। अगर बच्चों वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक करें, अगर वीडियो ना अच्छा लगा हो तो वीडियो को आप डिसलाइक करें, और कोशिश करें कि आप हमें सहयोग करें ताकि हम आगे बढ़ सकें। और इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए, अंग्रेजी जल्दी सीखने के लिए, फ्लुएंट English बोलने के लिए आप हमसे जुड़े रहें और हमारा सहयोग करें। That's all. जय हिंद, जय भारत।